सहारा गुरुप और इसके मालिक सुब्रतरोय को लगता है लोगों की बहुत ज्यादा हाई लग चुकी है इसलिए शायद आज तक उनकी मुश्किलें अब कम नहीं हो रही है इन लोगों ने पहले तो लोगों को अच्छे से ठगा और फिर खूब पैसा बनाया अब जुर्मा जुर्माना वसूला है ये जुर्माना करीब 6.57 करोण रुपे का है जिसमें ब्याज और बाकी शुल्क भी शामिल है आपको बता दे सेवी ने इस मामले में दिसंबर में ही सहारा प्रमुक सुब्रतरोय और अन्य अधिकारियों के बैंक और टीमेट खातों को कुरुक करने का आदेश दिया था इस आदेश में OFCD जारी करने में नियमों का पालन नहीं करने के चलते सेवी ने 6.42 करोडों पे वसूलने का आदेश दिया था इसमें तब भी बयाज लागत शुल्क और सभी खर्च शामिल थे लेकिन समय पर इनका भुकतान ना करने के चलते रकम और पढ़ गई आपको बता देश सेवी ने जून 2022 में इन कंपनियों पर 6 करोड का जुर्माना लगाया था जिसका भुकतान नहीं होने पर वसूली की कारवाई की जा रही है अगर आप OFCD को लेकर सोच में पढ़ गए हैं तो बता दें ये जनता से पैसे उधार लेने का एक तरीका होता है जिसके बदले में ब्याज चुकाया जाता है साथ ही इसके जरिये निवेशक कंपनी के इससेदार भी बन सकते हैं हाला कि OFCD के कुछ नियम होते हैं जैसे अगर 50 से कम लोगों को OFCD जारी होती है तो कंपनी रेजिस्टार से अनुमती लेनी होती है वहीं अगर 50 से ज्यादा लोगों को OFCD देनी हो तो सेवी से परमिशन देनी पड़ती है बस यहीं सहारा गुरूप से चूक होगी कुछ नियमों का पालन सहारा गुरूप द्यारा नहीं किया गया जोसका भुपतान कमपनी आज तक कर रही है इस मुद्धे पर सेवी का कहना है कि सहारा गुरूप की कमपनी द्वारा लोगों से OFCD के लिए पैसा लिया गया लेकिन उनका जो खिम कितना बड़ा है इस से ज GDP यानि Prohibition of Fraudulent and Unfair Trade Practices का उलंगन भी किया गया है अब बात सहारा मामले के इतिहास पर यह मामला शुरू हुआ था 2009 में तब सहारा गुरूप की एक कमपनी ने शेर मार्कित में जाने की इच्छा जताई थी अब आप कोई पता है कि शेर मार्कित में जाने से पहले सेवी से पर्मिशन लेनी पड़ती है ऐसे में सितंबर 2009 में सहारा प्राइम सिटी नाम की कमपनी ने सेवी को IPO लाने के लिए DRHP भेज दिया यारी मार्कित से पैसा उगाई के लिए अपना बायो डेटा भेजा सेवी ने जब कमपनी का बायो डेटा चेक किया तो इसी दोरान सहारा की दो कमपनिया सहारा इंडिया रियरली स्टेट कार्परेशन लिमिटेड और सहारा हाॉसिνग इन्विस्टमिन कोर्परेशन रमिटेड गरट घरिमें आ गई सेवी ने जयांच की और जयांच में पाया कि इन दोरों कमपनियों ने दो से ڈकरोल लोगों से करीब 24,000 करोड रूपे खट्टे कर लिए साथ ही जांच के अंदर ये भी सामने आया कि सहारा के कई निवेशक फर्जी है और कई ऐसे हैं जिनका कंपनी से दूर दूर तक कोई रिष्टा नहीं है आसान भाशन में कहें तो सहारा ने इन दो कंपनियों के जरीए लोगों से पैसा वाई किया और दुनिया भर में शोर मचाना शुरू कर दिया कि कंपनी इन पैसों से डिष्ट के अलग-अलग शहरों में टाउन्शिप बनाएगा लेकिन सहारा ने ना तो कोई टाउन्शिप बनाई ना ही लोगों के पैसे वापिस के आज की तारीक में भी सहारा के सताय लोग परिशान है और आस लगाए बैठे हैं कि किसी दिन उनका पैसा वापिस मिलेगा झाल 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 झाल